हर्दोई के बेहटा गोखुल थाना इलाके में मामली विवात के कारण यूवक द्वारा की गई फाइलिंग में गोली लगने से दो लोग घायल हो गई घायलों को इलाज के लिए जीला अस्पताल में भरती करवाया गया घायल यूवक के चाचा की तहरीर पर पूलिस ने 6 लोगों के विरूद एफाया दर्ज कर ली है मामला बेहटा गोखुल थाना इलाके के लगवाही गाउं का है यहां के रहने वाले अमनेंदर सिंग का गाउं के ही लाल बहादुर से पुराना विवात चल रहा है अमनेंदर के मुताबिक वह बीती रात अपने साथी लोनार निवासे शुभम अगनी होतरी के साथ बैठा था इसी बीच गाउं के शिवकुमार गाली गलोज करने लगा अमनेंदर का कहना है कि विरोध करने पर शिवकुमार अपने अन्ने साथियों के साथ आया और लाइसेंसी बंदूग से फाइरिंग शुड़ कर दे फाइरिंग में अमनेंदर वशुभम दोनों घायल हो गए सूचना पर सियो हरपाल राकेश विरिस्ट प्रभारी निरिक्षक राकेश आनद मों के पर पहुँचे और घायलों को इलाज के लिए जीला अस्पताल भेजा गया सियो ने बताया कि घायल अमनेंदर के चाचा प्रमोद कुमार सिंग की तहरीर पशिव कुमार वईन के पिता लाल भादूर के साथ शहानू सुनिल उदे राजव मदन पाल के विरूद कई धाराओं में मुकदमे दर्ज किये गए है बताया कि लाइसेंसी बंदू के लिए लाइसेंसी निरस्ती करण की भी कारेवाही की जा रही है इस समय कहा हूं है इस समय जिलाज प्रियुक्त मैं रहने वाला हूं मैं फल लगवाई गया था वहां देदी का करवा देने कहा था तो वहां पर इनका आपसे में गलाद हो गया थिक वहां इनों ने आंग लोगों पर गोलिया भी चलाई कितनो लोग उसमें गहल हुए मैं दो लोग गहल हुए हमारे भी लग जगी वी है क्यों गोली क्यों चलाई क्या भी बात था गोली उनके पुरानी जो कुछ भी हो जाए लेकिन हम लोग जो गए तो उन्होंने सुचा यही कि इनके साथ में हैं तो इन्होंने सभी लोगों के पुरिया चला है कि क्यों लोग घाल हो इसमें तीन लोग एक हमारे चर्णा लगा अल्मा की में ताना पेटा को पुल में रात जारा हुजे गाहु लगवाई में एक मोट साइकल निकालने के उपर विवाद हुआ जिसमें दो लोग इंजड़ हैं और ठाने पर तहरी हुए इसके खलाब कुसम तर्मा पंजिकात हो गया है उसका सथ्त्र है उसका सथ्त्र में सथ्त्र करने कारवाई की लगवाई जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रिडिबल मारिच पलेस राजगराना और फिनेस्ट बैंक्वेट अल जोती गारदन वोल्ड-class catering, century air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, राजगराना और जोती गारदन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज